नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष चौरसिया और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं educationforyou चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देखते हैं, यहाँ पे चुनाव की एक संभावित डेट आ चुकी है, आचार संहिता लगेगी। इसी बीच में आपका ये सवाल जरूर होगा, क्या Uttar Pradesh में शिक्षक भर्तियां आएगी? देखिए, Uttar Pradesh में बच्चा इंतजार कर रहा है कुछ नई शिक्षक भर्तियों का, तो भाई इंतजार खत्म नहीं हो रहा है पुरानी शिक्षक भर्तियों का। अभी पुरानी शिक्षक भर्तियों का मामला ही नहीं सुलझ पाया है तो नई शिक्षक भर्तियों का भी बच्चे यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं। और यही इसी बीच में इनका एक पड़ोसी राज्य है बिहार, और भैया वो बिहार ने भकाभक ब-, यहाँ पर vecancy निकाला है। बहुत जबरदस्त तरीके से उन्होंने vecancy निकाला, अ, एग्जाम भी हो गए हैं, रिजल्ट भी आ गया है और बच्चों की पोस्टिंग भी हो गई है। और दूसरे तरफ आप देखिए आपके पड़ोसी राज्य Uttar Pradesh को, भाई कब से इन्होंने 2022 में परीक्षाएं कराई थी, वो उसे आज भी ये पोस्टिंग नहीं कर पाए। ये आप देखिएगा। इसी को लेकर आज मैं डिस्कस करूंगा क्या बिहार में 2024 में क्या वैकेंसीज आ सकती है, किसकी वैकेंसीज आ सकती है, पुरानी vecancy का क्या होगा। चलिए आइए जल्दी से इन चीजों को देखते हैं। देखिए क्या होता है, आपने देखा है कि बिहार में एक आयोग बनाया जा रहा है, एक नया आयोग बनाया जा रहा है जो भैया इन vecancy को हैंडल करे। तो देखिए बिहार के ये हालात हैं अभी फिलहाल। अगर आप देखेंगे तो फरवरी में सक्रिय हो जाएगा नया आयोग। देखिए जो फरवरी माह रहेगा आपका, मतलब आने वाला जो फरवरी 2024 है, अभी तो जनवरी चल रहा है, भाई साहब ये कह रहे हैं कि उसमें सक्रिय होगा। भैया अगर उसमें सक्रिय होंगे तो बचेगा क्या? ये देखिए ये कह रहे हैं कि भैया प्रयागराज से न्यूज निकल कर आ रही है Uttar Pradesh से, शिक्षा सेवा चयन आयोग फरवरी में सक्रिय हो जाएगा, मतलब फरवरी माह में ये, अ, सक्रिय हो जाएगा। आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, है ना, सदस्यों की नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो गई है और फरवरी में अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भी हो जाएगी। मतलब फरवरी में कह रहा है कि सदस्य और अध्यक्ष दोनों नियुक्त हो जाएंगे आयोग के। अब नया आयोग के गठन का इंतजार में अशासकीय सहायता प्राप्त महा माध्यमिक विद्यालय और अशासकीय महाविद्यालय में 2 साल की शिक्षक भर्ती फंसी हुई है। देखिए मैंने जैसा कि बताया आपको कि 2 सालों से शिक्षक भर्ती फंसी है और इसी के बाजू में बिहार ने पोस्टिंग भी कर डाली और पोस्टिंग करके कुछ शिक्षक को निलंबित भी कर दिया। भाई बिहार इनके मामले में देखिए आज कितना आगे पहुंच गया है। अशासकीय महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर में 1017 पदों में भर्ती हुई थी और भर्ती के लिए सॉरी आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी कर दी गई थी। इसके बाद क्या होता है, टीजीटी और पीजीटी के लिए 4163 पोस्ट के लिए आवेदन की प्रक्रिया 2000, अ, यहाँ पर अगस्त में पूरी हो चुकी है। देखिए आवेदन की प्रक्रिया 2022 में हुई थी, किसके लिए हुई थी? टीजीटी, पीजीटी और आप देख रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हुई थी 4000 और ये 1000 भर्तियों में।
अब यहाँ पे कह रहे हैं कि दोनों भर्तियों के विज्ञापन जारी हुए, दो साल में, दो साल पूरे हो चुके हैं। शिक्षक भर्तियों के आवेदन के दौरान ही नया आयोग का गठन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और अशासकीय विद्यालय और अशासकीय महाविद्यालय के शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया के बीच में ही रोक दी गई थी। शासन ने तय किया है कि आयोग का गठन के बाद इन भर्तियों को पूरा करा दिया जाएगा। मतलब जैसे ही आयोग का गठन होता है, ये जो भी भर्तियाँ रुकी हुई थी इन्हें सबसे पहले कंप्लीट कराएँगे। इन भर्तियों में, इन पदों में जो भी भर्तियाँ होनी है सबसे पहले उसे कराया जाएगा। दोनों भर्तियों के लिए चौदह लाख, देखिएगा चौदह लाख से भी अधिक आवेदन किए गए थे और अभ्यर्थी ने डेढ़ साल से भर्तियाँ पूरा ना होने का इंतजार कर रहे हैं। अभ्यर्थी का इंतजार जल्दी खत्म होने जा रहा है। आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति के आवेदन में स्क्रीनिंग की प्रक्रिया फरवरी के माह के अंत में या फरवरी की शुरुआत में अगर आप देखेंगे तो ये पैनल तैयार हो जाएगा और पैनल में कह रहे हैं एक अध्यक्ष होगा और 12 सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी। और ये आयोग जो है ये यहाँ पर पहले पुरानी भर्तियों को यहाँ पर मैनेज करेगा, पुरानी भर्तियाँ जो नहीं हो रही उन भर्तियों को करवाएगा और उसके बाद ये नई भर्तियों के बारे में सोचेंगे, ये नई भर्तियों के बारे में सोचेंगे, नए भर्तियों का प्लान बनाएँगे, अधिसूचना जारी करेंगे, जो भी है ये आप कह सकते हैं। तो देखिए ये तो आयोग के विषय में था, एक शॉर्ट भी न्यूज चल रही है यहाँ पे। देखिए कि उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों के अनुसार फरवरी में आयोग का गठन हो जाएगा और शिक्षा किसी नई भर्ती की अधियाचना तैयार तो नहीं की गई है। देखिए कोई नई भर्तियों की लिए अभी कोई तैयार नहीं है, पहले से पूर्व विज्ञापन के तहत, मतलब जो पहले से ही विज्ञापन जारी हुए थे ना, उन्हीं भर्तियों को पहले पूरा कराया जाएगा और इसके बाद ये सोचेंगे भैया नई भर्ती लानी है या नहीं लानी है, मतलब उस लाएँगे बट थोड़ा सा रुक कर लाएँगे। ऐसा भी हो सकता है कि भैया उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से भर्तियाँ जम से आ जाए। इसी बीच में देखिए यहाँ पर ये कार्यालय मुख्य चुनाव अधिकारी दिल्ली से एक नोटिस निकल कर आता है, जहाँ ये बताया जाता है कि पोल डे जो है ये 16/4/2024 को है। मतलब 16/4 अर्थात ये बात कर रहा है हमसे अप्रैल माह की। अब ये अप्रैल माह में अनाउंसमेंट आ रहा है आपके चुनाव का, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे मार्च में आचार संहिता लगेगी और मार्च के पहले जो वैकेंसीज आ जाए वो आ गई है, उसके बाद जो आ नहीं सकती क्योंकि आचार संहिता के बाद कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लिए जाते हैं, कोई भी नया काम, कोई नई वैकेंसीज नहीं आती है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसको लेकर भी ये देखने में मुझे मिल रहा है कि अभी बहुत कठिन होता जा रहा है 2024 में चुनाव से पहले पहले ये करना, क्योंकि अभी इनका आयोग ही गठित नहीं है फरवरी तक आप सोचिए, तो ये चीज़ें भी आप देखिए। और हालाँकि ऐसा बहुत जगह आपको देखने को मिलेगा क्योंकि 2024 में तो चुनाव ही है, आ, तो ये चीज़ें भी देखने वाली होगी कि अब भैया उत्तर प्रदेश में नेक्स्ट वैकेंसी कब आती है, इसका इंतजार रहेगा। आपकी अगर कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में देकर जाइएगा और अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। हम डेफिनेटली आप लोगों के लिए उसमें भी कुछ रिसर्च करके कुछ चीज़ें इंक्लूड करके आपको बताएँगे जो बिल्कुल ऑथेंटिक होंगे। तो जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much guys, thank you so much.